जो होमन्स होते हैं उनके पास केवल एक ही ब्रेन और हर्ट होता है लेकिन जो ओक्टोपास होते हैं उनमें ऐसा नहीं है इनके पास तीन आठ्स होते हैं हर्ट का काम होता है कि ब्लड की स्प्लाई करना यानि इने रेगुलर ब्लड की स्प्लाई चाहिए इसका कार्ण है कि इ इंडीपेंडेंडी अमने सार कारी करते हैं पर जो 9th brain है वे पूरे nervous system को control करता है और इन mini brain को भी और इन mini brain को override कर सकता है इसलिए इतने brain के लिए blood तो चाहिए इसलिए इनके पास extra heart है और जो इनके blood का color होता है वे red nail के below होता है जो गोल्ड होता है वे नेचर में natural होता है पर यह गोल्ड आपके स्रीर में भी है अभी आपके स्रीर में सोना है पर यह काफी कम मातर में है जो गोल्ड होता है वे good conductor होता है electricity का तो यह आपके स्रीर में electrical signals को transmit करने में हेल्प करता है 10 years old me after this Painter इंडोनेशिया, मलेशिया, एंड फिलिपिन्स के ट्रोफिकल रीजन्स में इनके साथ ही ये अपनी स्किन का कलर भी चेंज गा सकते हैं और अपना टैक्सर भी और ये जैदा गुरूप से नहीं बनाते हैं पर इनकी जिंदी काफी चोटी होती है एक चलेकर दो जियाज तक जाब ये रहते हैं अन्य जीवों के साथ जो एक हुमन बोड़ी होती है उसमें ट्रिलियन्स ओप सेल होती है और एक सेल में बड़ी अवांट में जैनेटिक इनफोर्मेशन होती है डियाइने की फोम में जो एक किताबों की लैबरेरी को बर सकती है जितें इनफोर्मेशन एक सेल की डियाइने में होती है उतनी एक बड़ी लैबरेरी में भी नहीं बर सकती और हुमन समें ट्रिलियन्स ओप सेल होती है